हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप upstox में अपना डीमेट अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, वो भी केवल पाँच मिनट में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लाइव प्रोसेस के साथ जो है इस अकाउंट को ओपन करने वाले हैं। केवल पाँच मिनट में ये अकाउंट ओपन हो जाता है, जो कि बिल्कुल फ्री में ओपन होता है। और दोस्तों इसके कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी नहीं है। दोस्तों जीरो ए एम सी ये डीमेट अकाउंट है और दोस्तों ये इतना ट्रस्टेड डीमेट अकाउंट है कि खुद सर रतन टाटा ने भी इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ये अकाउंट मोबाइल से ओपन करना सिखाने वाले हैं। आज की वीडियो में जो है हम आपको पूरा complete step by step process बताने वाले हैं और पर रेफर आपको यहाँ पर जो है चार सौ रुपीज़ भी मिलते हैं। ये एक बड़ा ऑफर यहाँ पर चल रहा है कि अगर आप अकाउंट ओपन करने के बाद अपने फ्रेंड को रेफर करते हैं और वो भी अकाउंट ओपन कर लेता है तो आपको पर रेफर चार सौ रुपीज़ मिल जाते हैं। कैसे चार सौ रुपीज़ मिलेंगे, कैसे अकाउंट ओपन होगा, पूरा कंप्लीट डिटेल में आपको बताने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जतिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल jatin saini tech पर। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाते रहते हैं। तो इस अकाउंट को ओपन करने का लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में है। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप मोबाइल फोन में ओपन कीजिए या लैपटॉप में ओपन कीजिए, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और नीचे sign up with mobile number पर आपको क्लिक कर देना है। आप जो मोबाइल नंबर डालेंगे उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी आप डालेंगे और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। फिर आपको एक पिन बनाना होगा, आप पिन डालेंगे, कंटिन्यू करेंगे। फिर से आपको पिन डालना होगा, पिन डालकर आप फिर से कंटिन्यू कर देंगे। आप जो है यहाँ पर जैसे कंटिन्यू करते हैं आप नेक्स्ट पेज पर चले जाते हैं। अब आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर लिंक करनी होगी। आप अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और नीचे अपडेट का जो बटन है आप नीचे अपडेट पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने गेट ओटीपी का बटन आएगा, आप गेट ओटीपी के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप गेट ओटीपी पर क्लिक करते हैं, आप जो ईमेल आईडी डालेंगे उस पर एक ओटीपी चला जाएगा। वो ओटीपी आपको नीचे डालना है और उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर चले जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे आपको जो है यहाँ पर अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी। तो आप नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर जैसे आप क्लिक करते हैं सबसे पहले आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है जो आपके पैन कार्ड में है। उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर जो है अपनी पर्सनल डिटेल देनी होती है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं आप जो है यहाँ इस पेज पर आ जाते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले आपसे आपका जेंडर पूछा जाएगा, आप मेल है या फीमेल, आप अपना जेंडर यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद है आपका मैरिटल स्टेटस, आपकी शादी हुई है या नहीं हुई है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर उसके बाद है आपकी एनुअल इनकम, आप एक साल में कितना कमा लेते हैं वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद है नीचे आपका ट्रेडिंग एक्सपीरियंस, देखिए आपको जितने भी सालों का ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस है आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो लेस देन वन ईयर आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद है आपका फादर नेम, आप अपने पैन कार्ड के अकॉर्डिंग अपना फादर नेम डालेंगे। उसके नीचे है आपकी ऑक्यूपेशन, मतलब आप काम क्या करते हैं, आप नीचे सेलेक्ट एन ऑक्यूपेशन पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर एक पूरी लिस्ट मिल जाती है। आप उस लिस्ट से जो है आप अपने ऑक्यूपेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आप कोई खुद का बिजनेस करते हैं तो वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद है एक पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन, आप इसको नो रखिएगा, नहीं तो आप अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे। उसके नीचे है country of tax residency India, आप इसको यस कर दीजिएगा। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो है टर्म्स एंड कंडीशन मिलती है, आप इस बॉक्स को टिक करेंगे और उसके बाद जो नीचे कंटिन्यू का बटन आप देख रहे हैं, आपको नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आप देखेंगे यहाँ पर आपको नीचे I want a stock for rupees zero का बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। आपका अकाउंट यहाँ पर फ्री में ओपन होगा। अब आपको अपने सिग्नेचर यहाँ पर ड्रॉ करने होंगे जो कि आपके पैन कार्ड में है। आप यहाँ अपनी उंगली से उसको ड्रॉ करेंगे अपने सिग्नेचर को और नीचे फिर आप कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद जो है नीचे आपको कनेक्ट नाउ का बटन मिलता है, आपको नीचे कनेक्ट नाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है नीचे प्रोसीड का बटन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना होगा। आप अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ बॉक्स में डालेंगे और नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पर एक ओटीपी चला जाता है। वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है और कंटिन्यू करना है। फिर आपके सामने अलाउ का बटन आएगा, आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आप नीचे कंटिन्यू का बटन देख रहे हैं, आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपको अपनी एक सेल्फी यहाँ पर जो है क्लिक करनी होगी। जो भी परमिशन मांगता है सभी परमिशन को आप यहाँ से अलाउ कर दीजिएगा। परमिशन देने के बाद आप अपनी सेल्फी को यहाँ पर जो है अपलोड करेंगे, एक्सेप्ट कर देंगे। उसके बाद जो आप इस पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपको फिर से नीचे कंटिन्यू का बटन मिलेगा, आपको नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको अपने बैंक अकाउंट को यहाँ पर लिंक करेंगे। सबसे पहले अकाउंट होल्डर का नेम, उसके बाद आईएफएससी कोड, उसके बाद आप अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद आप बताएंगे ये सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है। आप इसको सिलेक्ट करने के बाद नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर जाएंगे, यहाँ पर आपको साइन अप फॉर फ्री का बटन मिलेगा। आप फ्री में अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो आप उसको सिलेक्ट करेंगे और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। फिर से आपके सामने कंटिन्यू का बटन आएगा, आप कंटिन्यू कर दीजिएगा। फिर आप यहाँ नो सेलेक्ट करेंगे और फिर नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। अब आपको नॉमिनी ऐड करने को बोलेगा, अगर करना चाहते हैं तो ऐड नॉमिनी पर क्लिक करेंगे, नहीं तो I will do it later पर आप क्लिक कर दीजिएगा। अब आपको यहाँ पर जो है अपने आधार ओटीपी के साथ ई साइन करना होगा। उसके लिए आप यहाँ e sign with Aadhaar OTP पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर आपके सामने ई साइन नाउ का बटन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। देखिए कभी कभी ऐसा हो जाता है कि आप यहीं पर अटक जाते हैं, आगे नहीं जा पाते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको Upstox सर्च करना है और open a demat account online पर आपको क्लिक करना है। फिर से आपको जो है इस पेज पर आना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है और नीचे sign up with mobile number पर आपको क्लिक करना है। आप ओटीपी डालेंगे और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। आपने जो पिन बनाया था वो पिन आपको यहाँ पर फिर से डालना होता है और पिन डालने के बाद आप जैसे ही नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो जहां पर आपने प्रोसेस छूटा था आपका जो है प्रोसेस जहां पर अटक गया था आप फिर से उसी पेज पर चले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए तो इस प्रोसेस के द्वारा आप फिर से वहीं पर पहुंच जाएंगे, कोई घबराने वाली बात नहीं है। तो आपको फिर से नीचे ई साइन विद आधार ओटीपी पर क्लिक कर देना है। आपके सामने ई साइन नाउ का बटन आएगा, आपको इस पर फिर से क्लिक कर देना है। अब आपके सामने प्रोसीड टू ई साइन का बटन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और नीचे आपको छोटा सा साइन नाउ का बटन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको जो है ऊपर एक बॉक्स मिलेगा, आपको उसको टिक करना है और नीचे बॉक्स में आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालेंगे और नीचे वेरीफाई ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप ई साइन कर लेते हैं आपका अकाउंट यहाँ पर सक्सेसफुली ओपन हो जाता है। अब आपको 24 घंटे का यहाँ पर जो है वेट करना है। 24 घंटे के अंदर आपका अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा। कभी-कभी जो है 3 दिन का भी टाइम लगता है, लेकिन 24 घंटे में आपका अकाउंट ओपन हो जाता है। 24 घंटे के बाद आपको एक मेल आएगा upstox की तरफ से, जिसके अंदर आपको ये बताएंगे कि आपका अकाउंट यहाँ पर ओपन हो चुका है। उसके अंदर आपका यूजर आईडी और पासवर्ड होता है। फिर आपको प्ले स्टोर पर जाना है, upstox का ऐप डाउनलोड करना है और उसके बाद अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर आपको अपने upstox अकाउंट में जो है साइन इन कर लेना है। आप अपना फिंगर अटैच कर सकते हैं या फिर ईयर ऑफ बर्थ आप यहाँ पर डाल सकते हैं। आप जैसे ही लॉगिन करते हैं होम पेज पर ही आपको बताया जाता है कि आप यहाँ पर पर रेफर चार सौ रुपीज़ कमा सकते हैं। कैसे? आप अपने फ्रेंड के साथ अपना लिंक शेयर करेंगे, जैसे ही वो अकाउंट ओपन करता है आपको इंस्टेंट दो सौ रुपीज़ मिल जाएंगे और जैसे ही वो अपनी फर्स्ट ट्रेड कंप्लीट करता है आपको फिर से दो सौ रुपीज़ मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो रेफरल अमाउंट है वो घटता बढ़ता रहता है। यहाँ पर जो है बारह सौ रुपीज़ तक भी आपको पर रेफर दिए जाते हैं। दोस्तों आपको जो है रेफर करने के लिए कुछ नहीं करना है। आप upstox के जो है होम पेज पर आएंगे, ऊपर देखेंगे आप मेन्यू का बटन है, आप उस पर क्लिक करेंगे और नीचे आपको रेफर एंड अर्न का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ पर व्हाट्सएप या एसएमएस के थ्रू अपना रेफरल लिंक शेयर कर सकते हैं और रेफर करके पैसा कमा सकते हैं और यहाँ पर जो है ट्रेडिंग करके भी आप पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों upstox काफी ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, इसका इंटरफेस भी काफी सिंपल है। यहाँ पर आप जो है आसानी से ट्रेडिंग कर सकते हैं। आप पैसे को ऐड कीजिए, कोई भी शेयर खरीदिए, बेचिए, आसानी से पैसे विड्रॉ कीजिए, सब कुछ यहाँ पर सिंपल है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो में।